FD कराण वाले नू लगण वाला है बड़ा चटका 11 अपरेल तो लागू होना लियाने नविया दरा सचिकाल में हां शिखा संधीर तुसी वेख्रेयों डेली पोस पंजाबी फिक्स डिपोजिट हर कोई जेड़ा करवांदा है सोच के किते ना किते जरूरत पैन वेले जरूरती समय दे वेले FD फंट जेड़े ने जरूर का मानगे परदास दिये के हून सरकार दे वालो इना दरा देवेच कुझ मामूली जेड़े ने चेंज कीते जारेने जेते ए जान लेना थोड़े ली बेहत जरूरी है कि आखिरकार किने साल दे लई किनिया दरा देवेच जेड़े चेंज कीता गया क्योंकि सरकार दे वालो इन नविया दरा ऐलान दिती हैं याने सरकारी बेंक इंडियन ओवर्सीज ने FD उते मिलन वाले व्याज दरा देवेच कटोती कीती है बेंक ने व्याज दरा देवेच 0.40 प्रतेश तक दी कटोती कीती है नमी देरा 11 अपरेल तो लागू होन गिया इसतो पहला हाली देवेच पंजाब नेशनल बेंक ने अपनी बहुते खातियां उते मिलन वाली व्याज दरा देवेच वी कटोती कीती है याने जदकी पुरानी व्याज दर दी गल कीती जावे ता 3.40 प्रतेश ती चाली तो 90 दिना दी गल कीती जावे ता नमी व्याजदार 3.5 प्रतीशत है जदकी पुराणी दरा जडिया ने 3.90 प्रतीशत सी 90 दिना तो लेके 170 दिना तक दी गल कीती जावे ता नमी व्याजदार 4 प्रतीशत है जदकी पुराणी व्याजदार 4.40 प्रतीशत सी 180 तो लेके 1 साल तो कट तक दी गल कीती जावे ता नमी व्याजदार 4.5 परतीशत सी जदकी हुण पुराणी व्याजदार दी गल कीती जावे ता 4.90 परतीशत है 1 साल तो 2 साल तो कट दी गल कीती जावे ता नमी व्याजदार जड़ी है 5.15 परतीशत है जदकी पुराणी व्याजदार 5.15 परतीशत सी 2 साल तो 3 साल दी गल कीती जावे ता 5.2 परतीशत नमी व्याजदार है जदकी पुराणी वी एहु सी तिन साल तो दस साल तक दे व्याज दर्दी गल किती जावे ता नमी भी 5.45 ते हुण भी 5.45 ही है ता पंजाब नेशनल बैंक ने व्याज दरांद वेच्च कटोती कीती है जिस दिन आल थोड़ा बहुत ज़ादा फैदा होण वाल है ता हुण मैं थो नो दसुंगी कि आखिरकार किस तरीके देना लेना दरांद वेच्च जादा कटोती कर दिती गई है ते ये थोड़ेले मुनाफे वाला साबित हो सकता है पंजाब नेशनल बैंक ने अपनी बचत खातियां उते मिलन वाले व्याज देवेच्च कटोती कीती है हुण 10 लाख रुपे वलो काट बैलन्स वाले बैंक खातिया लही व्याजदार नू 2.75 परतीशत वलो कटा आके 2.70 परतीशत सलाना कार दिता गया उते ही 10 लाख रुपे वलो 500 करोड रुपे देवेच्च बैलन्स उते था नू 2.75 परतीशत सलाना व्याज ही देना पए विगा इस देवेच्च 0.5 परतीशत दी कटोती कीती गई है नमी दरा चार अप्रेल तो अल्रेडी लागू हो चुकी है ने तहुन आपा जानांगे कि आखिरकार साल दर साल किनना व्याज थोननू पुगतांड करना पवेगा आखिरकार स्टेट बैंक ओफ इंडिया देवलो किस तरीके ना तुसी हर साल जेडा थोननू व्याज देना पवेगा एक साल दी FD दे व्याज दीगाल करिये ता सेंटरल बैंक ओफ इंडिया देवेच 5 प्रतीशत, SBI 5.10 प्रतीशत, HDFC 5 प्रतीशत, Yuko Bank 5.10 प्रतीशत, KOTAK Mahindra 4.90 प्रतीशत, Bank of Baroda 5 प्रतीशत, Indian Overseas 5.5 प्रतीशत जदकी दो साल दी FD दे व्याज दीगाल करिये ता सेंटरल बैंक ओफ इंडिया 5.10 प्रतीशत, SBI 5.V, HDFC 5.10 प्रतीशत, Yuko Bank 5.10 प्रतीशत, KOTAK Mahindra 5.15 प्रतीशत, Bank of Baroda 5.10 प्रतीशत, Indian Overseas उसी तरीके देनार तिन साल दी FD दे व्याज दीगाल कीती जावे ता सेंटरल बैंक ओफ इंडिया 5.10 प्रतीशत, SBI 5.T प्रतीशत, HDFC 5.10 प्रतीशत, Yuko Bank 5.10 प्रतीशत, KOTAK Mahindra 5.T प्रतीशत, Bank of Baroda 5.10 प्रतीशत, Indian Overseas 5.15 प्रतीशत जेकर 5 साल दी FD दे व्याज दीगाल कीती जावे ता सेंटरल बैंक ओफ इंडिया 5.15 प्रतीशत, SBI 5.40 प्रतीशत, HDFC 5.25 प्रतीशत, Yuko Bank 5.10 प्रतीशत, KOTAK Mahindra 5.T प्रतीशत, दुजे पास से Bank of Baroda 5.25 प्रतीशत, अते Indian Overseas 5.25 प्रतीशत ते 5 साल दी FD दे व्याज दर लएगी ता हुन जेकर तुसी किसी वे तरीके दी FD करोना चाओं दे होता ए जानकारी असी जरूर सोच दिया कि थोड़ी किसे ना किसे काम दी होवेगी ता कमेंट सेक्शन दे वेच अपनी राय रखना ना पुलना उन मैनू शिखा संधीन दे जाजत तनवाद